नमस्कार दोस्तों, मैं कपिल चार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार toptak पर। 15 फरवरी 2021 का दिन, 15 फरवरी 2021 का दिन सीबीआई की विशेष अदालत के द्वारा बहुचर्चित चारा घोटाला मामले में आ, अपना फैसला सुनाया गया और उस फैसले में 99 लोग आरोपी के तौर पर थे, जिनमें से 24 लोगों को रिहा कर दिया गया और 75 लोगों को वहां पर सजा का ऐलान किया गया। आपको पता है 1990 से 95 के बीच में बिहार सरकार के द्वारा एक योजना चलाई गई थी जिसके तहत पशुओं के लिए चारे और वैक्सीन या फिर दवाइयों का इंतजाम किया जाना था। इसके लिए बजट में आपके आ, पैसे का प्रावधान भी किया गया था, धन का प्रावधान भी किया गया था। लेकिन आपको यहां पर याद रखना है कि जो धन निकाला गया था वो बजट की राशि से बहुत अधिक था। इसी मामले में 1996 में उपायुक्त अमित खरे जी, चाईबासा के उपायुक्त अमित खरे जी के द्वारा पशुपालन विभाग के ऊपर छापेमारी का कार्य किया गया और एक बहुत बड़ा घोटाला सामने निकल कर आया जो था आपका चारा घोटाला। इस घोटाले में आप लोगों को मुख्य तौर पर याद रखना है कि बिहार के बिहार के यहां पर दो पूर्व सीएम यहां इसकी चपेट में आ गए, जिनमें आपके Lalu Yadav जी और जगन्नाथ मिश्रा जी शामिल थे। ठीक है, Lalu Yadav और जगन्नाथ मिश्रा जी जो थे वो भी इसमें आरोपी के तौर पर शामिल किए गए। आपको याद रखना है कि इस मामले में 170 लोगों को आरोपी बनाया गया था, जिनमें से 55 लोगों की मौत हो चुकी है और 7 लोग जो थे वो गवाह के रूप में परिवर्तित हो गए थे। इसके अलावा दो ऐसे भी व्यक्ति इसमें शामिल हैं जिनके द्वारा अपने गुनाह को स्वयं ही आ, कबूल कर लिया गया, जिनमें दो व्यक्तियों में एक व्यक्ति थे उनका नाम था सुशील झा और दूसरे व्यक्ति इसमें जो थे वो थे आपके जायसवाल। ठीक है, तो सुशील झा और जायसवाल जो थे इनके द्वारा अपने गुनाह को स्वयं कबूल कर लिया गया था। यह एक हाई रेटेड मामला था जिसमें आपके नौकरशाही के बहुत सारे लोग और इसके अलावा कई सारे राजनेता इसकी चपेट में आ चुके थे। 15 फरवरी 2021 के दिन इस फैसले को अंतिम तौर पर सीबीआई अदालत के द्वारा, यहां सीबीआई अदालत के द्वारा 34 लोगों को सजा का प्रावधान किया गया और 34 लोगों को 3 साल की सजा और उसके अलावा कई लोगों को 34 में से कई लोगों को 3 साल की सजा और 20,000 से लेकर 2 लाख रुपए तक के जुर्माने लगाए गए और बाकी के लोगों को 21 फरवरी के दिन सजा के ऐलान की घोषणा की गई। अगर हम Lalu Yadav की बात करें तो Lalu Yadav के बारे में आपको याद रखना है कि वर्ष 2001 में, वर्ष 2001 में बिहार से झारखंड नए राज्य का निर्माण हुआ था। तो जब यह बिहार से झारखंड नए राज्य का निर्माण हुआ था तो उसके बाद यह केस जो था यह पटना हाईकोर्ट से आपके झारखंड हाई कोर्ट को ट्रांसफर कर दिया गया था। वर्ष 2013, वर्ष 2013 वो वर्ष है जिसमें पहली बार Lalu Yadav को सजा का प्रावधान किया गया था। पिछले अप्रैल 2021 में ये जमानत पर चल रहे थे, स्वास्थ्य के आधार पर इन्हें जमानत दे दी गई थी, लेकिन अभी हाल में ये पूरी तरीके से क्लियर हो चुका है कि आने वाले 21 फरवरी को आपके Lalu Yadav को यहां पर सजा दी जाएगी। ये सजा कितनी होगी यह अदालत के ऊपर डिपेंड करेगा, अदालत के ऊपर निर्भर करेगा। लेकिन यदि सजा 3 वर्ष से कम होती है तो उन्हें वहीं से जमानत या फिर वो वहीं पर जमानत के लिए अपील कर सकते हैं। लेकिन यदि अगर सजा 3 वर्ष से अधिक होती है तो फिर उन्हें हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाना होगा। ऐसी ही और खबरों के साथ मेरे साथ बने रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।